पिनाकल GS का जो किताब है एसएससी के लिए जनरल स्टडीज़ वाला, उसके English मीडियम बुक से हम कवर कर रहे हैं और क्या-क्या कवर कर चुके हैं हमने कल ही स्टार्ट किया है। और सबसे पहले हम स्टैटिक जीके का डांस कवर कर रहे हैं। तो मैंने आपको कल ही बोला था कि हम लोग कई प्लेलिस्ट बनाएंगे, उसमें सब्जेक्ट वाइज अरेंज करेंगे। जैसे स्टैटिक जीके का एक प्लेलिस्ट होगा, हिस्ट्री का अलग, पॉलिटी का अलग, और चैप्टर वाइज कवर करने का कोशिश करेंगे ताकि आपको जो सब कुछ एक साथ एक जगह मिले, आपको कहीं घूमना उमना ना पड़े। current affairs वाला आप हटा दो तो टोटल पाँच हज़ार के आसपास क्वेश्चन बचते हैं, तो उसको हमें कवर करना है। तो चलिए पहले डांस वाला हम जो कवर करें उसमें आगे हम डिस्कस कर रहे हैं। Twenty second number question discuss करते हैं। The dash dance form originated as a tribal dance. ये डांस ट्राइबल डांस के तौर पे ओरिजिनेट हुआ फॉरेस्ट में और उड़ीसा के फॉरेस्ट में in eighteen century and attained the status of martial art based dance form in nineteen century. मतलब शुरुआत में ट्राइबल डांस था, फॉरेस्ट में लोग करते थे, बट अब मार्शल आर्ट डांस हो गया है। ये है उड़ीसा का सबसे फेमस डांस छाऊ डांस, और ये उड़ीसा में ही सिर्फ नहीं मनाया जाता, जैसे पश्चिम बंगाल झारखंड में भी मनाया जाता है, लेकिन अलग-अलग रूप होते हैं, छाऊ डांस के अलग-अलग फॉर्म हैं, ये याद रखिएगा छाऊ डांस। और ये, ये तो हमने इसके बारे में बता ही दिया, ये मार्शल आर्ट और कम्बैटिव ट्रेनिंग से इंस्पिरेशन लेके बनाया गया है। Which of the following dance form from the state of Arunachal Pradesh. Arunachal Pradesh का कौन सा डांस है ये बताना आपको। ये डांस है पोपी डांस, ये लड़कियां ज़्यादातर करती है। एक ट्राइब है, ट्राइब का नाम है आदि ट्राइब, वहाँ के लोग करते हैं पोपी डांस। और ये एक फेस्टिवल होता है अरुणाचल प्रदेश में, पोपी मोपिन, मोपिन फेस्टिवल के तौर पे उस समय आदि ट्राइब ये डांस परफॉर्म करती है। मेनली गर्ल, यंग गर्ल करती है, वाइट ड्रेस उनको पहना दिया जाता है और हेड गियर भी, मतलब हेड में भी कुछ पहनाया जाता है। उसके बाद ये डांस परफॉर्म करती है और ये डांस गैलोज के द्वारा भी परफॉर्म किया जाता है, ये बात याद रखिए। तो हमने यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश का एक डांस है पोपी डांस, उसके बाद हमने एक छाऊ उड़ीसा का एक मार्शल आर्ट भी डिस्कस किया। और ये जब सारा डांस हो गया ना, डांस हो जाएगा, तो मैं इंडिविजुअल एक स्टेट में कौन-कौन से डांस से क्वेश्चन बनता है वो सब एक जगह करके एक वीडियो उस पर ही बना दूंगा। जो लोग जो कमेंट सेक्शन में जिनका एक डाउट था उनको भी डरने की ज़रूरत नहीं है। जैसे वन थर्टी सिक्स क्वेश्चन हो गया तो उसमें से जो डांस होगा, क्योंकि कई सारे रिपीट होंगे, रिपीटेड वाले को छोड़ के हम लोग उठा उठा के बताएंगे, ठीक है।
बस जल्दी से आप ज्वाइन कर लो इस कोर्स को, 9582062485, ओनली 200 है, ज़्यादा नहीं है। और पूरा एसएससी का लेना चाहते हो या बिहार एसएससी या नॉर्मल एसएससी जो इंडिया वाला होता है SSC CGL, दोनों में ये उपलब्ध है। एक डांस है जिसका नाम है Panthi. Panthi is a dance form of which of the following state. ये छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है। जो गुरु घासीदास जी है उनके बर्थ एनिवर्सरी पे मनाया जाता है मघी पूर्णिमा के दिन में, और छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है क्या, पंथी डांस। तो ये हमें याद हो गया पंथी डांस। उसके बाद which with which of the following folk dance India has made it entry in the Guinness Book of World Record in the year 2015। हुआ पता है क्या, जो कुल्लू हिल्स है ना, वहाँ पे नती डांस लगभग 10,000 लड़कियाँ एक साथ डांस किए, इसीलिए उनको Guinness book, Guinness book of world records में दर्ज हुआ कुल्लू हिल्स में। और यहाँ पे देख सकते हो, और ये किस समय, किस फेस्टिवल के समय की थी, दशहरा फेस्टिवल के समय की थी। तो ये क्वेश्चन फिर से आ सकता है क्योंकि 2015 का न्यूज़ पूछा है 2019 में। इसमें से अभी तक किसको, which of the following is not recognise as an intangible cultural heritage by UNESCO. UNESCO तो एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी देती है, लेकिन जो इंटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज होते हैं उसको भी रिकॉग्निशन मिलता है। तो इसमें योगा को मिल चुका है, छाऊ डांस को मिल चुका है, कुंभ मेला को भी मिल चुका है, सितार वादन को अभी तक नहीं मिला है। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट हो जाएगा, सितार वादन को अभी तक नहीं मिला है। ये क्वेश्चन देख लो, इन्होंने पता है क्या था, इसको भी आप करंट का नहीं माना क्योंकि ऐसे चीज़ होते हैं ना जो बहुत रेयर होते हैं, क्योंकि इन्होंने कथक डांस और कथकली डांस को मर्ज किया। कथक डांस होता है नॉर्थ इंडिया का, कथकली केरला का Classical डांस है ये दोनों, और इसीलिए उनको संगीत नाटक एकेडमी का अवार्ड मिला 1996 में और पद्मश्री मिला 2007 में। उनका नाम क्या है, उनका नाम अस्ताद देबो है, अस्ताद देबो, याद रखिएगा। ये कंटेम्प्रेरी डांसर कोरियोग्राफर है, इन्होंने ये सब किया था। इन्होंने मॉडर्न डांस फॉर्म करने के लिए उन्होंने मिला दिया था। पुंग चोलम एक folk dance है, किस स्टेट का? ये मणिपुर का folk dance है। यहाँ पे बहुत किया जाता है। पुंग चोलम का मतलब ही तो रोर ऑफ द ड्रम, जो ड्रम होता है ना उसका रोर, आप उसका चीख सुनाई देना, रोर नहीं जो टाइगर करता है वो वाला। और जो मणिपुरी संकीर्ण संकीर्तना जो म्यूजिक होती है ना और Classical जो मणिपुरी डांस होता है उसको इसमें इन्वॉल्व किया जाता है, इसीलिए काफ़ी यूनिक हो जाता है।
उसके बाद पैथनी क्या है? ये क्या कोई डांस वांस है? नहीं, ये एक, एक क्या है, ये एक साड़ी, साड़ी को बोला जाता है वहाँ पे पैथनी साड़ी, क्योंकि वहाँ पे वीविंग किया जाता है, साड़ी पे बहुत ज़्यादा कारीगरी किया जाता है महाराष्ट्र में, और इतना महंगा ये साड़ी हो जाता है कारीगरी करने के बाद, क्योंकि ये पैथन टाउन में होता है ना, इसीलिए इसको पैथनी बोला जाने लगा। पैथन टाउन में होता है, हैंड के द्वारा वोवन किया जाता है सिल्क पे, इसलिए मोस्ट एक्सपेंसिव बन गया है। ववई एक folk dance है, कहाँ का? ये राजस्थान का folk dance है ववई। एक, एक कंफ्यूज मत होना क्योंकि इसमें लोग दोनों का स्पेलिंग सेम है। ववई एक थिएटर भी है लेकिन वो सिर्फ गुजरात में, लेकिन ववई जो डांस है वो गुजरात में और राजस्थान में दोनों जगह होता है। इसमें पूछा है कि folk dance कौन सा है इसमें से? गोवा का, गोवा का, गोवा का folk dance है फुगादी, फुगादी और धालो, ये कॉमन folk dance है गोवा का। कौन कौन? फुगादी और धालो। चलो, कई यहाँ पे कई सारा डांस के बारे में दिया हुआ है कि ये कुंभी कुनवी है, ये भी ट्राइबल folk dance है। उसके अलावा मोरुलेम एक अनदर folk dance है और इसमें जो सिग्मो कम्युनिटी है ना वो परफॉर्म करती है। इंडियन डांस के बारे में किस रेफरेंस से आपको इंडियन डांस के बारे में मिलता है? नाट्य शास्त्र के बारे में, ये तो हमको, हम लोग को बहुत पहले से पता है, नाट्य शास्त्र नाम से पता चलता है। किन्होंने लिखा है? भारत मुनि जी ने लिखा है, ये बहुत जो महर्षि भारत मुनि जी ने। इसमें से कौन सा, which of the following is the traditional theatre of Jammu and Kashmir? ये भांड पत्थर एक ट्रेडिशनल थिएटर है, कहाँ का? आ, दो वर्ड से मिला है, भांड और पत्थर। भांड का मतलब होता है एक्टर या आर्टिस्ट, और पत्थर का मतलब होता है कि टू एक्ट या इमिटेट या टू प्रिटेंड। मतलब इसमें क्या किया जाता है, इमिटेट किया जाता है किसी का, मतलब आपके कम्युनिटी में किसी का इमिटेट करो, खासकर जो गवर्नमेंट कम्युनिटी होती है, गवर्नमेंट के को आप इमिटेट करते हैं इसमें। नेक्स्ट है हम्पी डांस, ये हम सबको पता चलेगा क्योंकि ये विजयनगर से रिलेटेड है। हम्पी, हम्पी साइट भी आपको पता है विजयनगर से रिलेटेड है। हम्पी डांस या विजय उत्सव इसको बोलते हैं, ये विजयनगर के समय से चला रहा है और ये कहाँ पे होता है? कर्नाटका में। तो बी करेक्ट स्टेटमेंट। एक फेमस डांसर है जिनका नाम है चेमनचेरी कुन्ही रमन नायर, ये किस डांस से, किस Classical डांस से रिलेटेड है? ये है कथकली से, कथकली से। ए करेक्ट स्टेटमेंट है। कथकली कहाँ का Classical डांस है? केरला का। कौन सा, which of the following puppet dance, puppet dance आपको परफॉर्म किया जाता है उड़ीसा में, उड़ीसा में किया जाता है। ये कौन सा पपेट डांस है ये बताना है आपको।
बी ऑप्शन करेक्ट है, कांधेई। कांधेई पपेट डांस है उड़ीसा का। सखी कांधेई एक स्ट्रिंग पपेट्री, ये भी याद रखना है। सखी कांधे कौन सा पपेट्री है? स्ट्रिंग। बहुत सारे पपेट्री होते हैं, उसमें एक पपेट्री होता है string. Haryana, which of the following is the traditional theatre form of Haryana? Haryana का ट्रेडिशनल थिएटर फॉर्म है यह स्वांग, स्वांग, ठीक है ना, इसको सांग भी बोलते हैं, स्वांग या सांग। इसका मतलब ही होता है इनिशिएशन या शुरू करना। ये पॉपुलर फॉर्म है, डांस थिएटर फॉर्म है राजस्थान का, हरियाणा का, उत्तर प्रदेश का, कई जीरो कई जगहों का, ठीक है। उसके बाद लवनी एक folk dance है, लवनी, लवनी एक folk dance है, कहाँ का? महाराष्ट्र का folk dance है लवनी। अरे लावनी, लावनी कहाँ का folk dance है? महाराष्ट्र का। ये ट्रेडिशनल सॉन्ग पे गाया जाता है। रन, रन उत्सव, यहाँ ऑब्वियसली रन ऑफ कच्छ में ही होगा। ये कहाँ पे? गुजरात में है। Rann Utsav, in which state is the Rann Utsav celebrated? Gujarat. Next है, which of these is the famous art form of Karnataka, जहाँ पे that combines dance, music, dialogue, costume and makeup and stage techniques to create a unique experience. क्या है? या इसका नाम है यक्षगाना। यक्षगाना बहुत फेमस है कर्नाटका का। कलरी पयाटू तो ये एक मार्शल आर्ट है केरला, केरला का। In which of the following dances the women dance like a parrot? ये सूबा डांस है और ये छत्तीसगढ़ की वुमेन करती है, छत्तीसगढ़ की वुमेन। एक नाच है जिसका नाम है बाघ नाच, ये उड़ीसा में होता है। बाघ नाच ये बहुत फेमस डांस है। इन व्हिच हिंदू मंथ, ये काफ़ी टफ क्वेश्चन है, चा, ये है चैत्र मंथ में होता है, ठीक है, क्योंकि इतना लोग नहीं पढ़ता है गंजम डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा में, क्योंकि लोग यही पढ़ के जाते हैं कि चलो बाघ डांस, ये टफ क्वेश्चन मान सकते हो। Karma dance is perform during the Karma Puja, ये फेस्टिवल कब सेलिब्रेट किया जाता है? ऑटोमन सीजन में, ठीक है ना। कहाँ पे? छत्तीसगढ़। ये इसका सिंपल मतलब कर्मा मतलब fate. The dash originated from the folk song of Punjab often show soreness of lover. ये थप्पा है या जुगनी है या भांगड़ा है या जोरा है, ये लव को डिपिक्ट करने के लिए है। ये है थप्पा, थप्पा या तप्पा बोलते हैं, थप्पा ही बोलते होंगे।
Dash is the form of martial dance of Punjab. Punjab का डांस, मार्शल डांस कौन सा है इसमें? बग्गा, बागा एक, एक है, याद रखिए। During which festival the Nongkrem dance is perform by Khasi tribe? ये वांगला है, वांगला फेस्टिवल में। दो क्वेश्चन और करा देते हैं इसमें। Which of the following state folk art pair is not correct? कौन सा इसमें करेक्ट नहीं है? ये डी करेक्ट नहीं है। बाकी मधुबनी बिहार का है, थंजावुर आर्ट राजस्थान का है, पटचित्रा उड़ीसा का है और कल मेजूथू तमिलनाडु का नहीं है, ठीक है ना। और एक कोई डांस भी नहीं है, ये बस ध्यान रखना है। Dash dance is performed only by unmarried girl of the Malwa community, ये है फूलपति डांस, फूलपति डांस। तो इतना रहने देते हैं। आप बताओ कि मैं इसमें क्या बदलाव करूँ, ये फीडबैक देने वाला वीडियो है, आप दे सकते हो। और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू। और डिस्क्रिप्शन में आप नंबर है, आप मैसेज करके बताना फीडबैक, और उसके बाद क्या चेंज करना है मैं चेंज करूँगा आप लोगों के हिसाब से, अगर वो पॉसिबल हुआ तो। और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.